नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsroomPost. तालों के लिए अगर कोई नाम जुबां पर आता है तो वो है अलीगढ़ शहर। एक से बढ़कर एक तालों के निर्माण के लिए इस मशहूर शहर के ताले दुनिया भर में जाते हैं। एक बार फिर अलीगढ़ में एक ताला बनाया गया है जो विश्व का सबसे बड़ा ताला है। जी हाँ, सही सुना आपने, अलीगढ़ के सत्यप्रकाश ने अपनी पत्नी रुक्मणी के साथ मिलकर विश्व का सबसे बड़ा ताला बनाया है। इस ताले को बनाने के पीछे वजह भी खास है, क्योंकि यह ताला वो राम मंदिर को भेंट करेंगे। इस ताले को खोलने के लिए जिस चाबी का इस्तेमाल किया जाना है वो हम और आपसे उठ भी नहीं सकती। दरअसल उसका वजन ही इतना है, पूरे 30 किलो की चाबी से यह ताला खुलता है। वहीं अगर इस ताले के वजन की बात करें तो उसका वजन 400 किलो है। इसकी लंबाई 10 फीट की है और चौड़ाई 4.5 फीट की है। इस ताले पर राम दरबार की आकृति उकेरी गई है। इस ताले को बनाने में करीब 6 महीने का वक्त लगा है। सत्यप्रकाश और उनकी पत्नी रुक्मणी ने तय किया है कि यह ताला अयोध्या में बन रहे भगवान श्री राम के मंदिर को समर्पित किया जाए। हालांकि मंदिर में जाने से पहले अभी इस ताले में कुछ काम बाकी हैं। सत्यप्रकाश ने बताया कि इसमें पीतल का काम करना है, कई बदलाव होने हैं। बॉक्स, लीवर, हुड़का पीतल से तैयार किया जाएगा। यही नहीं, ताले पर स्टील की स्क्रैप शीट भी लगाई जाएगी ताकि इसमें जंग न लगे। शर्मा जी की इच्छा है कि 26 जनवरी को नई दिल्ली की परेड में वो इस बड़े ताले की झांकी भी बनाएं और इसके अलावा वो इसे गिनीज बुक में भी दर्ज करवाना चाहते हैं। इससे पहले इन्होंने 300 किलो का ताला बनाया था जिसकी खूब चर्चा हुई थी। वहीं पत्नी रुक्मणी ने कहा कि अयोध्या में भगवान श्री राम का अद्भुत मंदिर बन रहा है, वहां पर यह ताला होगा, इससे अच्छा कुछ भी नहीं। उम्मीद है सत्यप्रकाश शर्मा और उनकी पत्नी ने जिस शिद्दत के साथ इस काम को पूरा किया है, उनकी ये भी इच्छाएं पूरी हों और विश्व के सबसे बड़े ताले की चर्चा ऐसे ही होती रहे। इस खबर में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नई खबर के साथ। नमस्कार।